नमस्कार दोस्तों, मैं पुदार नेहा हमारे चैनल नाइन प्लैनेट सॉल्यूशंस में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मेरे चैनल को पसंद करने के लिए, LIKE करने के लिए और SHARE करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, मुझे आपके कॉल्स आ रहे हैं, आप पूछ रहे हैं कि हमारा इस जोन में कमरा है, बेडरूम है, तो हम क्या करें। आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मैं आपके सवालों का ज़रूर जवाब दूंगी। अगर मैं किसी अपने भाई का, किसी अपनी बहन का, किसी अपने मित्र का कॉल नहीं अटेंड कर पाई कारणवश, तो वो मुझे वॉइस नोट भी भेज सकते हैं, मैं उस पर आपकी जो भी इंक्वायरी है उसको क्लियर कर दूंगी। हम बेडरूम्स के बारे में बात कर रहे हैं, आज हम बेडरूम के बारे में बात करेंगे। वेस्ट जोन से हम स्टार्ट करेंगे। वेस्ट में अगर बात बेडरूम हो तो क्या होगा दोस्तों? अगर वेस्ट, वेस्ट मैंने आपको बताया था प्रॉफिट्स का, गेन्स का, डिज़ायर्स का जोन है। अगर यहाँ पे एक इंसान सोता है तो ठहराव आता है उसकी लाइफ में, ठीक से सो पाता है। यहाँ का बेडरूम अच्छा ही होता है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आती। तो वेस्ट के बेडरूम को हम सराहना, मतलब उसकी सराहना कर सकते हैं। हम बोल सकते हैं आप यहाँ पे सो सकते हैं, यहाँ पे सोने वाले इंसान की लाइफ में स्टेबिलिटी आ जाती है, ठहराव आ जाता है। उससे अगला जोन हम बात करेंगे डब्ल्यू एन डब्ल्यू, पश्चिम उत्तर पश्चिम की डिप्रेशन का जोन है। यहाँ पे जो लोग सोते हैं वो पिछली बातों को लेके ही सोचते रह जाते हैं, वो अपना पिछला ही नहीं भूल पाते। जब आप अपना पिछला भूल ही नहीं पाएंगे, आगे कैसे जाएंगे? मतलब अगर किसी बात पे कोई बहस हुई है ना, वो पिछली पचास बातें भी अपने पार्टनर के आगे निकाल के रख देंगे, क्योंकि उनके दिमाग से वो कोई बात निकल नहीं पाती। वो उसी बातों में सोचते रहते हैं, उन्हीं पीछे की चीज़ों को पकड़ के बैठ जाते हैं और डिप्रेस्ड रहते हैं। तो यहाँ पे सोना उचित नहीं है, यहाँ पे सोना अवॉइड करना चाहिए। हम अगली दिशा की बात करते हैं, नॉर्थ वेस्ट सपोर्ट का जोन है। यहाँ पे जो इंसान सोता है वो सोचता बहुत है, कैसे क्या करूं, कहाँ से पैसा लाऊं, पैसे के बारे में ज़रूरत से ज़्यादा सोचता है, कहाँ से क्या लाऊं। लेकिन प्रॉब्लम क्या देता है, जो वो सोचता है उसको अपनाता नहीं है, उस पर अमल नहीं करता। इस जगह पे सोची हुई प्लानिंग्स पे वो उसको कर नहीं पाता, क्रिएट नहीं कर पाता वो वाली प्लानिंग। प्लानिंग तो कर लेता है, लेकिन अगली फिर वही मुल्ला की दौड़ मस्जिद वाला सिस्टम हो जाता है। यहाँ पे सोने वाला सोच इंसान कभी भी अपनी सोच पे कार्य नहीं कर पाता। पैसे के मामले में ज़्यादा सोचता है, रिलेशंस के मामले में इतना नहीं सोच पाता। यहाँ पे सोने वाले लोगों के लिए अगर मैं एक बात बोलूँ नेगेटिव, तो आत्मविश्वास में कमी आ जाती है, गिरावट आ जाती है।
अगर हेड ऑफ द फैमिली इस कमरे में सोता है तो फैमिली बिखर जाती है। जॉइंट फैमिली है और हेड ऑफ द फैमिली इस रूम में जाके शिफ्ट हो गए हैं तो ये फैमिली बिखर जाती है। नॉर्थ नॉर्थ मतलब नॉर्थ वेस्ट में सोने से सब लोग अलग अलग जगह चले जाते हैं। तो कहीं ना कहीं हेड ऑफ द फैमिली के लिए नहीं है ये कमरा। हम गेस्ट रूम बना सकते हैं, कम कोई आए, मतलब डिपेंड्स कि इसको किस चीज़ का रूम बनाया जा सकता है, but head of the family के लिए ये कमरा हम कभी नहीं कहते कि आप घर के मुखिया हैं, आप इस कमरे में सोइए, वो अच्छा नहीं होगा। हम अगली दिशा की बात करते हैं, एन एन डब्ल्यू आकर्षण की दिशा है। नए विवाहित जोड़े को इसी कमरे में सोना चाहिए। उनकी शादीशुदा ज़िंदगी की बहुत अच्छी शुरुआत होती है यहाँ, जुड़ाव होता है यहाँ। तो ये दिशा भी नए विवाहित जोड़े के लिए, विवाहित जोड़े, नए विवाहित जोड़े के लिए ज़्यादा अच्छा है। मान लीजिए आपने अपने बच्चों की शादी कर दी है तो आपका वो बेडरूम है, तो आप कोशिश कीजिए कि उनको वो कमरा देके आप कहीं और जगह शिफ्ट हो जाएं, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपकी फैमिली के लिए। तो आपको पता लगा कि कौन सा जोन आपके सोने के लिए उचित है और कौन सा अनुचित। और मेरी यही इच्छा है और मैं यही चाहती हूँ कि मैं आप सबको बता पाऊँ कि आपको कहाँ सोना चाहिए और कहाँ नहीं, कहाँ पे आपको फ़ायदा मिलेगा और कहाँ पे नुकसान। ये छोटे-छोटे वीडियोस लाने का मेरा मोटिव भी यही रहता है कि मैं आप लोगों को डायरेक्शंस दे पाऊँ, कहाँ चलिए और कहाँ नहीं, कहाँ रहिए कहाँ नहीं, कहाँ खाइए कहाँ नहीं, एग्जाम्पल्स। खैर दोस्तों, आज के लिए अलविदा दीजिए। हमारा बेडरूम्स का ख़त्म हो गया है। कल हम अलग टॉपिक के साथ आपके पास साथ शुरू करेंगे दोबारा से, और हम आपको अलग दिशाओं के बारे में, अलग घर में, अलग कमरों के बारे में अलग जानकारी देंगे कि आपको पता चल सके कि कहाँ पे किचन हो, कहाँ पे बेडरूम हो, कहाँ पे वॉशरूम हो, जिससे आपके अपनी लाइफ में इम्पैक्ट आ जाए। ऐसे ही हम आपको स्टोर रूम की, सेप्टिक टैंक्स की, हर चीज़ की ज़रूर जानकारी देंगे। धन्यवाद दोस्तों, शुक्रिया।